Hello and welcome to Nyayashastra Academy. मैं विवेक कुमार आपका स्वागत करता हूं weekly MCQs digest में। इस वीडियो में हम लोग 8 जनवरी से लेकर 15 जनवरी तक के इंपॉर्टेंट Current Affairs को एमसीक्यू फॉर्म में डिस्कस करेंगे। ये इस वीक का दूसरा पार्ट है। अगर आपने पहले पार्ट को नहीं देखा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो मैं आपको ये बता दूं कि ये जो कोर्स है उन बच्चों के लिए मददगार रहेगा जो लॉ एंट्रेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं। अगर आप 5 ईयर लॉ एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं या फिर 3 ईयर लॉ एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं तो ये दोनों मामलों में आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, who has authored the new book titled Gandhi's assassination the making of Nathuram Godse and his idea of India. तो इसका आंसर है धीरेन्द्र झा। तो धीरेन्द्र झा जो कि दिल्ली बेस्ड एक जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने ये किताब लिखी है जिसका टाइटल है Gandhi's assassination the making of Nathuram Godse and his idea of India. ठीक है, ये बुक जो है एक्सप्लोर करती है गोडसे के रिलेशनशिप को कि वो किस ऑर्गेनाइजेशन से इन्फ्लुएंस थे जब उन्होंने गांधी की असैसिनेशन करी थी। अगला क्वेश्चन है, which date has been declared as Veer Bal Diwas by PM Modi. तो इसका आंसर है 26 दिसंबर। तो PM of India Narendra Modi ने डिक्लेयर करा है कि हर एक साल 26 दिसंबर को हम लोग क्या मनाएंगे, वीर बाल दिवस। तो ये क्यों मनाएंगे, उसके पीछे की हिस्ट्री और कहानी हम समझते हैं। तो the day will commemorated as a tribute to the courage of four Sahibzades. ये फोर साहिबजादे के करेज को हम ट्रिब्यूट करने जा रहे हैं जो कि गुरु गोविंद सिंह जी के पुत्र थे, जो कि शहादत जिन जिनकी शहादत हो गई थी सेवनटीन सेंचुरी में। ठीक है, तो ये अनाउंसमेंट कब करा मोदी जी ने, तो ये अनाउंसमेंट करा है 9 जनवरी 2022 को, जिस दिन क्या मनाया जाता है, प्रकाश पर्व मनाया गया इस साल, जो कि श्री गुरु गोविंद जी सिंह जी का बर्थ एनिवर्सरी है, जो कि टेंथ गुरु हैं सिख के और फाउंडर हैं खालसा कम्युनिटी के। और इस दिन का हिस्ट्री क्या है, जो 26 दिसंबर की हिस्ट्री क्या है, तो हिस्ट्री ये है कि जो साहेबजादे हैं, ये जो चार साहेबजादे हैं, उनकी उनकी शहादत हो गई थी। कैसे हुई थी, तो जो जोरावर सिंह जी हैं और फतेह सिंह जी हैं, ये सबसे छोटे थे, एक छह साल के हैं और एक नौ साल के हैं। इन दोनों को क्या करा गया था कि दीवार में चुनवा दिया गया था जिंदा। ठीक है, उसके बाद अजीत सिंह जी और झुझर सिंह जी, ये दोनों की ये भी शहादत हो गई, इनकी भी शहादत हो गई थी। कैसे, तो बैटल में एनिमी से लड़ते हुए। ठीक है, एक 18 साल के थे, यानी कि सबसे बड़े जो थे वो अजीत सिंह जी थे, और एक थे झूझर सिंह जी जो कि 14 साल के थे। और प्रकाश पर्व जो है मनाया गया है इस साल 9 जनवरी को, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो कि गुरु गोविंद सिंह जी के बर्थडे पे मनाया गया है। और ये कहाँ पे इनका, ये कहाँ पे बॉर्न हुए थे, तो ये पटना साहिब यानी कि पटना सिटी में ये बॉर्न हुए थे, बिहार में।
अगला क्वेश्चन है कि election commission announce the assembly polls scheduled for Goa, Punjab, Manipur, Uttarakhand and Uttar Pradesh. ये पाँच राज्यों के नाम आपको एग्ज़ाम के लिए याद रख लेने चाहिए क्योंकि एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है कि इस साल कहाँ कहाँ चुनाव हुए। And who is the chief election commissioner तो इसका आंसर है सुशील चंद्रा, जो कि 24वें चीफ इलेक्शन कमिश्नर है हमारे इंडिया के। यहाँ से आपसे एक और क्वेश्चन मैं पूछता हूँ कि who is the first chief election commissioner of India अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और जो इलेक्शन कमीशन का जो पावर है वो कहाँ से डिराइव होता है? वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ़ इंडिया से डिराइव होता है आर्टिकल 324 से, ठीक है? अगला क्वेश्चन है कि जस्टिस आयशा मलिक जो है वो किस देश से बिलोंग करती हैं, जो कि फ़र्स्ट वुमेन सुप्रीम कोर्ट की जज बनने वाली है, पहली महिला सुप्रीम कोर्ट जज बनने वाली है। तो इसका आंसर है पाकिस्तान। अगर आप सोशल मीडिया या फिर न्यूज़ चला रहे होगे तो इनकी फ़ोटो काफ़ी वायरल हो रही है, ठीक है? तो in a historic moment for Pakistan judiciary, Lahore High Court Justice Ayesha Malik was sworn in as the Supreme Court's first female जज। कुछ हाईलाइट्स देख लेते हैं। तो जस्टिस मलिक का जो नाम है पार्लियामेंट्री कमेटी ने उठाया था, ठीक है? और जस्टिस मलिक जो है आ, 2031 तक ये जज रहेंगी और ये संभावनाएँ बताई जा रही हैं कि ये पाकिस्तान की चीफ जस्टिस भी बन सकती हैं, ठीक है? और कुछ इसमें विवाद भी हुआ, जैसे कि पाकिस्तान बार काउंसिल जो है ये इन्होंने बाइकआउट करना शुरू कर दिया। रीजन ये दिया कि जो आयशा मलिक हैं ये चार पाँच जजेस से छोटी हैं, मतलब जूनियर हैं, और सीनियर को नहीं बनाया जा रहा है और ये जूनियर को सीनियर को बाईपास करके इन्हें इनका नाम रिकमेंडेशन रिकमेंड किया गया। तो इस बात पे पाकिस्तान बार काउंसिल ने क्या करा है, बॉयकॉट करने की धमकी दी है। चलिए, ये पॉलिटिक्स में हमें नहीं पढ़ना है, हमें बस इनका नाम याद रखना है और कंट्रीज़ का नाम याद रखना है कि ये कौन कंट्री से बिलोंग करती है, और साथ ही हमें यह ये ध्यान रखना है कि भारत का क्या सिचुएशन है। तो इंडिया फ़र्स्ट फीमेल जज कौन है, तो इनका नाम है जस्टिस फातिमा बीबी, जो कि 1989 में बनी थी। अगला क्वेश्चन है, which film won the Golden Globe Award 2022 in best motion picture drama category. तो ये ध्यान रखिए, ड्रामा कैटेगरी के बारे में पूछ रहा है, तो इसका आंसर है द पावर ऑफ़ डॉग, ठीक है। तो गोल्डन ग्लोबल अवार्ड क्यों दिया जाता है ये भी आपको ध्यान रखना है। तो golden global sorry Golden Globe Awards जो है 2022 ceremony was held to recognise excellence in film, both American and international and American television, and this was the 79th edition. ये एडिशन का नंबर भी आपको याद रखना है, ये डाटा भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो which honored the best in American television as well as film in 2021 as chosen by the Hollywood Foreign Press Association. दो फिल्म को ये मिला है, पहला कि the power of the dog, ये जो कि ड्रामा कैटेगरी में मिला है, और एक जो म्यूजिकल एंड कॉमेडी कैटेगरी में बेस्ट फिल्म मिला है वो उसका नाम है वेस्ट साइड स्टोरी। ये दोनों मूवीज की नाम याद रखने हैं और कुछ इंपॉर्टेंट नाम याद रखने हैं जैसे कि बेस्ट एक्टर, बेस्ट एक्ट्रेस और बेस्ट डायरेक्टर। बेस्ट डायरेक्टर जो है वो जेन चैपियन है जो कि the power of the dog की ही डायरेक्टर हैं, और बेस्ट एक्ट्रेस जो है निकोले किडमैन है, और जो बेस्ट एक्टर हैं वो विल स्मिथ हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है the birth anniversary of Fatima Shaikh is being observed on which date? तो इसका आंसर है 9th जनवरी। गूगल ने भी, गूगल ने ये सेलिब्रेट करा। गूगल ने क्या करा? Google celebrates hashtag Fatima Shaikh's birthday by launching a doodle in her memory. ठीक है, ये कौन थी? ये शी वॉज एन एडुकेटर जो कि कलीग थी किसकी? ज्योतिबा फुले की और सावित्री भाई फुले की। ठीक है, जो कि यहाँ से इंपॉर्टेंट, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, आपसे यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि first Muslim women teachers of modern India कौन थी? तो इनका नाम है फातिमा शेख, जिन्होंने क्या करा, she started educating Dalit children also. And in the year 1848 Fatima Shaikh and Savitri Bai Phule, उन्होंने क्या किया, पहला स्कूल लड़कियों के लिए भारत में खोला था। ठीक है, तो the school was open in the house of Fatima and was also run at her brother Usman Shaikh for a period. चलिए अगला क्वेश्चन है, J W S T has been successfully deployed by which of the following space agency into the space? इसका आंसर है नासा। तो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप जो है ये एक अनप्रेसिडेंटेड मिशन है जो कि क्या करेगी, वो देखेगी गैलेक्सीज के लाइट को और डिस्कवर करेगी मिस्ट्रीज ऑफ आवर यूनिवर्स। ठीक है, और ये यूनिवर्स जो है ये हबल स्पेस टेलीस्कोप से 100 टाइम्स मोर पावरफुल है और इसकी जो कॉस्ट है वो 10 बिलियन डॉलर है। ठीक है, और ये बनाई किनके द्वारा गई है, तो ये डेवलप करी गई है यूरोपियन स्पेस एजेंसी और कैनेडियन स्पेस एजेंसी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, which day is marked as World Hindi Day globally every year? तो इसका आंसर है टेंथ जनवरी। तो वर्ल्ड हिंदी डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है एनुअली ऑन टेंथ जनवरी 2006 से। क्या करने के लिए? तो to promote, promote the language at the global stage. पूरे इंटरनेशनल, पूरे ग्लोबल में ये हिंदी लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए ये 10 जनवरी को वर्ल्ड हिंदी डे सेलिब्रेट किया जाता है। ये जो 2006 से स्टार्ट किया गया था। उसके पहले एक चीज हुई थी, एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, फर्स्ट वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस, जो कि प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के टाइम पे हुई थी, जो कि 10 जनवरी 1975 में हुई थी। उसके बाद क्या हुआ था कि 2006 में प्रधानमंत्री जो कि डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, उन्होंने ये, अ, दिन celebrate as a world as a first world Hindi day celebrate करना शुरू करवा दिया था। उसके बाद एक और चीज में कंफ्यूज आपको नहीं होना है, एक तरह का होता, एक एक होता है वर्ल्ड हिंदी डे जो कि 10 जनवरी को मनाया जाता है और एक है नेशनल हिंदी डे जो कि 14 सितंबर को मनाया जाता है। ये क्यों मनाया जाता है? ये इसलिए मनाया जाता है कि 1949 में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में हिंदी को अडॉप्ट किया गया था in Devanagari script as a official language. ठीक है, बहुत लोगों को लगता है कि जो हिंदी है वो राष्ट्रीय भाषा है, यानी कि नेशनल लैंग्वेज है। नहीं, नेशनल लैंग्वेज नहीं है, ना ही राष्ट्रीय भाषा है, ये एक ऑफिशियल लैंग्वेज है। ठीक है, भारत का कोई भी राष्ट्रीय भाषा नहीं है, नेशनल लैंग्वेज नहीं है। तो इन दोनों डे में कंफ्यूज नहीं होना है। वर्ल्ड हिंदी डे जो कि 10 जनवरी को मनाया जाता है और जो क्या नेशनल हिंदी डे है वो कब मनाया जाता है? 14 सितंबर को। चलिए अगला क्वेश्चन है, which player has won 2021 FIDE world rapid chess championship? तो इसका आंसर है डी, नोद्रिबेक एब एब्दुस्त्रोव। ठीक है, माफ करिएगा अगर प्रोनाउंसिएशन गलत हो तो, क्योंकि नाम ही ऐसा है, जो कि उज, उज्बेकिस्तान से ये बिलोंग करते हैं। ठीक है, तो इन्होंने ये चैंपियनशिप जीता है, चेस चैंपियनशिप। अगला क्वेश्चन है, Legends League cricket has named which female cricketer as the ambassador of all women's match official team? अब इस इस क्वेश्चन का आंसर आप इजीली दे सकते हैं ये फोटो देख के। ये कौन है? झूलन गोस्वामी है। इनके ऊपर एक मूवी भी बन रही है जो कि हम लीड रोल में कौन है? अनुष्का शर्मा जी हैं, जो कि विराट कोहली के बेटर हाफ है। चलिए, तो Legends League Cricket has appointed appointed Jhulan Goswami as an ambassador to its all-women match official team to promote women's empowerment initiatives of the LLC to increase participation of women in cricket. ठीक है, the LLC set up an all-women match official team for the league. This is the first of its all-women official team that would officiate an entire men's league. थोड़ा हम जान लेते हैं लीजेंड्स लीग क्रिकेट के बारे में। तो लीजेंड्स लीग क्रिकेट जो है एक प्रोफेशनल क्रिकेट लीग है जो कि रिटायर्ड क्रिकेटर्स के द्वारा खेला जाता है। अभी ये 20 जनवरी से खेला जा रहा है, ठीक है, खेला जाएगा at Oman cricket stadium in Muscat, Oman. और लीजेंड्स लीग क्रिकेट में के जो टीम है उनमें तीन टीम है, इंडियन महाराजा, एशियन लायंस और वर्ल्ड जायंट्स। और इंडियन महाराजा के जो अभी कैप्टन है वो है कौन? मोहम्मद कैफ। चलिए 86th क्वेश्चन है, who has become the winner of the 2022 Melbourne Summer Set 1 men's single title? अब आप यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा कि यहाँ पे जनवरी का महीना है और यहाँ पे समर है, यानी कि जनवरी के महीने में तो कड़ाके की ठंड पड़ रही है हमारे यहाँ, तो यहाँ पे समर कहाँ से आ गया? तो समर जो है ऑस्ट्रेलिया में, जो है ऑस्ट्रेलिया में ध्यान रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया में जो है वो दिसंबर से फेब तक।
दिसंबर से फेब तक जो है वो कहाँ पे, वहाँ पे कड़ाके की ठंड नहीं गर्मी पड़ती है, ठीक है। तो इसका आंसर है 86 का राफेल नाडल, ठीक है। तो इन्होंने जो है मेंस सिंगल टेनिस टाइटल में ये इन्होंने जीत हासिल करी। और वोमेन्स सिंगल टाइटल में किसने जीत हासिल करी? सिमोना हेल्प ने। और अमेरिकन वोमेन्स डुओ में किसने ये जीता है? तो इसका नाम है बर्नाडा पेरा और कैटरीना सिनिकाओवा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, who among these has been appointed as the vice president of AIIB? तो ये हमारे हैं उर्जित पटेल, जो कि हमारे गवर्नर रहे हैं, फॉर्मर आरबीआई गवर्नर रहे हैं उर्जित पटेल, उन्हें बनाया गया है vice president of the multilateral funding institution Asian Infrastructure Investment Bank AIIB for 3 years. तो यहाँ पे आपको AIIB के बारे में जानना जरूरी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, क्योंकि ये फेवरेट पार्ट होता है law entrance examination का। तो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक क्या है? एक मल्टीलैटरल डेवलपमेंट बैंक है जिसका एम क्या होता है कि इकोनॉमिक और सोशल आउटकम जो को इम्प्रूव करना एशिया में, ठीक है। टोटल यहाँ पे 105 मेंबर है एंड 16 प्रोस्पेक्टिव मेंबर है, ठीक है। हेडक्वार्टर कहाँ है? तो बीजिंग चाइना में है। फॉर्मेशन कब हुआ था? तो 16 जनवरी 2016 को हुआ था। अग-, अगला क्वेश्चन है, national human trafficking awareness day is celebrated on which day? तो इसका आंसर है 11 जनवरी। तो 2007 में इसके पीछे की हिस्ट्री देख लेते हैं। तो 2007 में यूनाइटेड स्टेट सीनेट ने रेटिफाई किया था रिजोल्यूशन कि ये एस्टैब्लिश करने जा रही है 11 जनवरी को as a national human traffic awareness day. फिर 2010 में प्रेसिडेंट ओबामा ने डिसाइड करा था कि ये जो इंटायर महीना है जनवरी का वो डेडिकेट करेंगे awareness and prevention of human trafficking. तो ध्यान रखिएगा कि जनवरी का जो महीना है प्रेस-, अ, प्रेसिडेंट ओबामा ने क्या डेडिकेट किया था, किस चीज के लिए डेडिकेट किया था? तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के लिए करा था, awareness and prevention human of human trafficking, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेट किया है 11 न्यू मेडिकल कॉलेजेस को। तो ये किस राज्य में करा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये नंबर बहुत बड़ा ज्यादा है, ठीक है। तो ये इसका आंसर है तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन है प्रोफेसर डॉक्टर सतीश अडिगा को of which of these medical colleges has been selected as, selected by ICMR for the national award. इसका आंसर है कस्तूरबा मेडिकल कॉलेज। तो प्रोफेसर जो है वो क्लिनिकल एम्ब्रियोलॉजी डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हैं कस्तूरबा मेडिकल कॉलेज से, जो कि अंडर आता है Manipal academy of higher education के अंडर आता है। और ये जो सतीश अडिगा जी हैं इन्हें सेलेक्ट किया गया है आईसीएमआर यानी कि Indian council of medical research के द्वारा फॉर इट्स नेशनल अवार्ड। और ये रिसीव करेंगे कौन सा award? Doctor Subhash Mukherjee award from ICMR. और ये क्यों मिलेगा इनको अवार्ड? क्योंकि इन, इनके जो कंट्रीब्यूशन है in the field of in vitro fertilization IVF and he has contributed significantly to both clinical IVF and fertility research. ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, books and authors law entrance examination का फेवरेट टॉपिक होता है। यहाँ पूछ रहा है who is the author of Ratan Tata's authorised biography titled Ratan N Tata authorised biography. तो इस इमेज से आपको आंसर मिल जाएगा। तो एक ये आईएएस ऑफिसर है, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर है जो ये लिख रहे हैं, इनका नाम है थॉमस मैथ्यू। ठीक है, और ये बुक को पब्लिश कौन करेगी? तो हार्पर कोलिंस जो है वो पब्लिश करेगी। ठीक है, तो biography is penned by a former senior bureaucrat and retired IAS officer doctor Thomas Mathew, जो कि पब्लिश करने जा रही है हार्पर कोलिंस। और ये बुक जो है ये क्रॉनिकल अराउंड द 84, ये बुक जो है क्रॉनिकल्स है में है, जो कि 84 ईयर ओल्ड रतन टाटा के चाइल्डहुड से लेके कॉलेज ईयर से लेके अर्ली इन्फ्लुएंसेस से लेके अभी तक की सारी चीजों को उसमें लिखा जाएगा, जो कि पब्लिश कब होगी? नवंबर 2022 में। अगला क्वेश्चन है what is the theme of national youth day. तो नेशनल यूथ डे का जो थीम है वो है B, its answer is it's all in the mind. तो 2022 का जो थीम है, 2022 का जो नेशनल यूथ डे का थीम है वो ये है, और जो, जो 2021 का जो थीम है वो ये था, युवा उत्साह नए भारत का। ठीक है, तो आपको दोनों याद रखना है, दोनों थीम याद रखना है। तो ये नेशनल यूथ डे कब सेलिब्रेट किया जाता है और क्यों सेलिब्रेट किया जाता है ये भी ध्यान रखना है। तो नेशनल यूथ डे विवेकानंद के बर्थडे पे सेलिब्रेट किया जाता है। तो इस बार हम, हम कितने साल की ऑब्जर्व, ऑब्जर्व कर रहे हैं इसको, बर्थ एनिवर्सरी को, तो 159th बर्थ एनिवर्सरी स्वामी विवेकानंद जी का हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो ये इनकी बर्थडे डेट क्या है? तो ट्वेल्थ जनवरी 1863। ठीक है, इस साल का थीम हमने देख ही लिया, it's all in the mind. History क्या है इससे रिलेटेड, नेशनल यूथ डे से रिलेटेड? तो 1984 में ये निर्णय लिया गया था, हमारे गवर्नमेंट ने निर्णय ली थी कि ये हम विवेकानंद के बर्थडे को as a national youth day celebrate करेंगे, और ये पहली बार सेलिब्रेट किया गया था ट्वेल्थ जनवरी 1985 को। ठीक है, तो government had then said that the philosophy of Swami ji and the idols for which he lived and worked could be a great source of inspiration for the Indian youth. अगला क्वेश्चन है, तो national youth day is being observed in India on which date? ये ऑलरेडी हमने प्रीवियस स्लाइड में डिस्कस कर लिया है और इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा, आप अपने आप मार्क कर लो। चलिए अगला क्वेश्चन है ninety fourth, DRDO recently test fired a naval variant of BrahMos supersonic cruise missile, which destroyer ship was used for testing the missile? इसका आंसर है आईएनएस विशाखापट्टनम।
ठीक है, तो डीआरडीओ जो है सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है एक advance C to C variant of the BrahMos supersonic cruise missile. अब ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है क्या? तो एक ज्वाइंट कोलेबोरेशन है इंडिया और रशिया के बीच में। तो ब्रह्मोस जो है वो कैपेबल है क्या करने के लिए कि वो लैंड से भी लॉन्च हो सकता है, सी से भी लॉन्च हो सकता है, सब सी से भी हो सकता है और एयर से भी हो सकता है। तो पिछले साल दिसंबर में हमारे इंडियन एयरफोर्स ने ये कहाँ से टेस्ट फायर किया था? तो सुखोई थर्टी एम के वन एयरक्राफ्ट से इसे टेस्ट फायर किया था, किया था, ठीक है, एयर से, ठीक है। अभी इस बार क्या हुआ है? तो इस बार ये सी टू सी वेरिएंट में हुआ है। चलिए, ठीक है, तो several Asian countries have shown a keen interest in BrahMos. अब चलिए एक क्वेश्चन आपसे पूछता हूं कि डीआरडीओ डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, डे कब सेलिब्रेट किया जाता है और चेयरमैन कौन है इसके। इसको मैंने पहले वीडियो में इस वीक, इस मंथ के पहले वीडियो में यानी कि जनवरी 2022 के पहले वीडियो में इसको डिस्कस करा था इस क्वेश्चन को। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है और ये एक दो बार आ चुका है law entrance examination में। तो इन दोनों को आप अगर वीडियो नहीं देखें तो जाके एक बार वीडियो देखें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, who among these has been awarded the twelfth Bharat Ratna doctor Ambedkar award 2022? तो इसका आंसर है हर्षाली मल्होत्रा। ये एक मूवी में आई थी सलमान खान के साथ, इनका नाम उसमें मुन्नी था, मैं नाम बोल रहा हूँ मूवी का, बजरंगी भाईजान, ठीक है। बजरंगी भाईजान जो है मूवी का नाम है, नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन, और इनका नाम है हर्षाली मल्होत्रा। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने इन्हें ये सम्मान दिया है। अगला क्वेश्चन है, who has been named as the new chief economist of the IMF to replace Gita Gopinath, ठीक है। तो ये पहली महिला क्या थी, चीफ इकोनॉमिस्ट थी आईएमएफ की। तो इस ये इनका नाम भी याद रखना है और इन किसको रिप्लेस कर रही है, इनको कौन रिप्लेस कर रहा है, तो इनको रिप्लेस करने वाले हैं एक फ्रेंच बॉन्ड इकोनॉमिस्ट जिनका नाम है पीर ओलिवर गौरी, गौरी चार्ल्स, ठीक है। Has been renamed as the next chief economist of the International Monetary Fund, ठीक है। He will succeed Gita Gopinath, जो कि पहली महिला to serve IMF chief as a chief economist, ठीक है। And he will take over as the first deputy managing director of IMF from 21st January 2022। तो इनिशियली जो है ये पार्ट टाइम ज्वाइन करने वाले हैं और ये पूरा ओवरटेक कब कर लेंगे, ये आने वाले टाइम में ओवरटेक कर लेंगे अप्रैल के महीने में। उसके बाद हमें थोड़ा सा स्टैटिक पोर्शन जान लेते हैं कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है फॉर्म कब हुआ था, तो 27 दिसंबर 1945 को ये फॉर्म हुआ था, ठीक है। और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ये वॉशिंगटन डीसी यूएसए में है। और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में टोटल अभी तक, अभी तक आज तक प्रेजेंट डेट पे 190 कंट्रीज हैं। अगला क्वेश्चन है, India first mobile honey processing van was launched in which state? इसका आंसर है उत्तर प्रदेश गाजियाबाद में। तो ठीक है, तो ये किसने लॉन्च किया है? तो Khadi and village industry commission chairman Vinay Kumar Saxena ने लॉन्च किया है इंडिया का पहला मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन, जो कि विलेज सिरोरा इन गाजियाबाद। ये वैन है क्या पूरा? तो वैन जो है ये क्या करेगा, मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन जो है ये as a major development for K V I C's honey mission, एक हनी मिशन है जो कि एम कर रहा है, ट्रेन करेगा बी कीपर्स को, ठीक है, distributing bee boxes to farmers, ठीक है। ये बेसिकली क्या करेगा, हनी मिशन जो है बेसिकली ये क्या कर रहा है कि जो फार्मर्स हैं उनको ट्रेन करेगा कि आप कि इन इसकी भी खेती करो, हनी की भी खेती करो। उसके लिए क्या करेगा, बी बॉक्सेस देगा, बी कीपर्स की ट्रेनिंग देगा, एजुकेट करेगा फार्मर्स को कि वो थोड़ा एक्स्ट्रा इनकम कमा सके, ठीक है। घर में जा, इसके लिए ज्यादा स्पेस चाहिए नहीं, इसके लिए अगर आप देखोगे इसकी खेती कैसे होती है तो आप इजीली देखोगे ज्यादा स्पेस चाहिए रिक्वायर्ड नहीं होती है, ज्यादा पैसे रिक्वायर्ड नहीं होते हैं, ठीक है। थोड़े से ट्रिक्स चाहिए होते हैं जो कि ये मिशन में फार्मर्स को ये ट्रेन किया जाएगा। और ये एक प्रधानमंत्री का ड्रीम है कि हम एक स्वीट रिवोल्यूशन चलाएं, स्वीट क्रांति चलाएं, स्वीट रिवोल्यूशन, जिससे क्या हो कि फार्मर्स की आमदनी जो है वो बढ़े, ठीक है, और हनी प्रोडक्शन में हम बहुत आगे हों और हम बाहर के देशों में बे, बेच सके उस उसको। इससे इसके साथ इससे रिलेटेड एक दो क्वेश्चन मेरे दिमाग में अभी आया कि who is the father of green revolution in India and who is the father of white revolution in India. इन दोनों का आंसर आपको पता होना चाहिए। चलिए ग्रीन रिवोल्यूशन का आंसर मैं बता दूं तो उनका आंसर है M S Swaminathan. White revolution आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें अगर पता है तो, नहीं पता है तो आप जहां पे नोट कर रहे हैं वहां पे गूगल सर्च करिए, थोड़ा मेहनत करिए, खुद से भी रिसर्च करिए। अगला क्वेश्चन है 98, what is the name of the mission launched by the western zone of the Indian Railway to track lost belongings of passenger? इसका आंसर है मिशन अमानत, ठीक है, अपनी अमानत खुद संभालिए, ठीक है। तो ये इसी से रिलेटेड इन्होंने क्या करा है कि railway protection force on western railway zone of Indian Railways has launched a new initiative called mission Amanat to take it easier for the railway passenger to get back their lost luggage. इसके लिए क्या करना होगा, आपको इस website पर जाना होगा और आपके जो लॉस्ट लगेज और बिलोंगिंग्स हैं उसकी फोटोज अपलोड करनी होगी, उसके बाद ये ट्रैक हो जाएगा, ठीक है। इसका नाम याद रखना है। और ये कौन से रेलवे जोन ने करा है, तो वेस्टर्न रेलवे जोन ने करा है। अगला क्वेश्चन है 99th है, in chess who has achieved the feat of becoming the 73rd grand master of India? तो इसका आंसर है भारत सुब्रमण्यम, जो कि इंडिया के 73rd chess grand master जो बने हैं। और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, ये तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, which actor has been appointed as the brand ambassador of Amway India? तो आपको इमेज से ही पता चलेगा इसका आंसर क्या है, तो one and only Amitabh Bachchan. ये एमवे और न्यूट्रीलाइट दोनों कंपनी है, इसकी, इसके ये ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। तो चलिए इस वीडियो को एंड करते हैं। This is Vivek Kumar.
Signing off. Thank you for watching this video. For more updates you can visit our website www.nyayashastra.com। और हम एक, अ, DU LLB की फाउंडेशन कोर्स, कोर्स चला रहे हैं, अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हो तो आ-, आप इस नंबर पे हमें कॉल कर सकते हो। ये हमारा Instagram आईडी है और इस लेक्चर की पीपीटी आपको हमारे Telegram, अ, चैनल पे अवेलेबल हो जाएगी और Telegram channel का लिंक जो है हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके वहां से हमें फॉलो कर सकते हैं। Thank you.